भारत में जिन लोगों को डर लग रहा है वो अफगानिस्तान चले जाएं, वहाँ पेट्रोल डीजल भी सस्ता है, तब भारत की खूबी का पता चलेगा। जहाँ न महिलाओं का अधिकार है, स्कूल कॉलेज को उड़ाया जा रहा है, हवाई जहाज़ के पंखुड़ियों पर बैठ कर के लोगों को भागना पड़ा है और तीन आदमी गिर के इसके कारण मौत हो गई है। धर्म के नाम पर देश बट गया, ये लोग फिर बांटेंगे। अगर भारत के लोग नहीं संभले तो भारत भी अफगानिस्तान बनेगा, तालिबान बनेगा।
नमस्कार, Bihar InShots देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। इस तरीके से बीते कई दिनों से अफगानिस्तान पर तालिबान ने कब्जा कर लिया है, जिसके बाद से राजनीति बिहार में भी काफ़ी ज़्यादा तेज हो गई है। आपको बता दें कि अफगानिस्तान से कई सारी तस्वीरें निकलकर सामने आ रही थी, जिसमें एरोप्लेन पर से कई लोगों को गिरते हुए देखा गया। आपको बता दें कि वहाँ के राष्ट्रपति अपने देश को छोड़कर भागे। कई सारी बातें जो है वहाँ से सामने निकल कर आई है, जिसके बाद से बिहार में इसको लेकर के राजनीति तेज हो गई है। कल ही जदयू के नेता गुलाम रसूल बलियावी ने कहा था कि भारत को, भारत सरकार को केवल धर्म के आधार पर नहीं बल्कि जितने भी भारतीय लोग हैं उनको वहां से लेकर आना चाहिए। ऐसे में आज भारतीय जनता पार्टी के haribhushan thakur, जो कि विधायक हैं बिस्फी विधानसभा क्षेत्र से, उन्होंने एक बड़ा बयान दे दिया है। जी हाँ, उन्होंने एक बड़ा बयान दे दिया है, कह दिया है कि जिन लोगों को भारत में डर लगता है वो अफगानिस्तान जा सकते हैं, वहाँ पर रह सकते हैं, उन्हों-, उन्हें वहाँ पर पेट्रोल भी सस्ता मिलेगा। क्या कुछ कह रहे हैं, जरा एक बार आप खुद सुनिए।
असर नहीं पड़ेगा, लेकिन भारत में जिन लोगों को डर लग रहा है वो अफगानिस्तान चले जाएं, वहाँ पेट्रोल डीजल भी सस्ता है, तब भारत की खूबी का पता चलेगा। यहाँ कितनी खूबियाँ हैं तब पता चलेगा। वहाँ किस तरह से माने जंगल में भी एक कानून होता है, किस तरह का राज हो गया है जहाँ न महिलाओं का अधिकार है, स्कूल कॉलेज को उड़ाया जा रहा है और लोग बदहवास हैं। हवाई जहाज़ के पंखुड़ियों पर बैठ कर के लोगों को भागना पड़ा है और तीन आदमी गिर के इसके कारण मौत हो गई है, तो बड़ा दुखद है।
सर, एक सवाल और है कि कल तेजस्वी यादव राघोपुर के दौरा पे थे और वहां पर उन्होंने कह दिया कि मुख्यमंत्री सिर्फ हवाई सर्वेक्षण करते हैं, धरातल पर आके लोगों से मिलते नहीं हैं।
अब ये तो विपक्ष के नेता हैं, उनका काम है कुछ न कुछ कहना, लेकिन जिस तरह से माननीय नीतीश जी बिहार के विकास के लिए और अभी बाढ़ में दिन रात एक किए हुए हैं, शायद पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था।
बिहार में दर्जनों जिले जो हैं बाढ़ की चपेट में है। तेजस्वी यादव राघोपुर के ही दौरे पर हैं। क्या विपक्ष की जिम्मेवारी नहीं है कि और भी
जरूर विपक्ष के रोल में उनको आना चाहिए और पूरे बिहार में घूमना चाहिए उनको।
ठीक है
सर जेडीयू के नेता है गुलाम रसूल बलियावी, जिनका कहना है कि अफगानिस्तान से धर्म देख करके नहीं लाना चाहिए, पूरे भारतीयों को लाना चाहिए।
ये कोई बात है, धर्म के नाम पर देश बट गया, ये लोग फिर बांटेंगे। अगर भारत के लोग नहीं संभले तो भारत भी अफगानिस्तान बनेगा, तालिबान बनेगा। लोग समझ नहीं रहे हैं, वोट के चश्मे से सब कुछ को देख रहे हैं। मैं संपूर्ण भारत के जितने भी देश प्रेमी और राष्ट्रभक्त हैं उनसे निवेदन करता हूं कि वो देखें अफगानिस्तान को और उससे कुछ सीख लें।
जेडीयू आपकी सहयोगी है?
जेडीयू हमारी सहयोगी है, वो गुलाम रसूल बलियावी का वक्तव्य आपने पूछा है।
तो सुना आपने किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के विधायक ने एक बड़ा बयान दे दिया है। साथ ही उन्होंने कह दिया है कि जिनको भी भारत में डर लगता है वो अब अफगानिस्तान जा सकते हैं। अफगानिस्तान एक सुरक्षित देश है, वहाँ पर उन्हें पेट्रोल भी सस्ता मिल जाएगा। तो कई सारी बातें haribhushan thakur ने कह दिया है। साफ तौर पर उन्होंने एक बड़ा बयान दे दिया है और ऐसे लोगों को उन्होंने कहा है जिनको भारत में डर लगता है। बीते कई दिनों पहले भी कुछ बयान आते रहे थे कि कुछ लोग कुछ कुछ लोगों के बयान ये ऐसे आ रहे थे कि उन्हें भारत में डरने लगे लगने लगा है। उन लोगों को उन्होंने ये जवाब दिया है। साथ ही कई बात उन्होंने कही है कि भारत जैसा देश कहीं भी नहीं है। भारत में अफगानिस्तान की बात उन्होंने कही कि अफगानिस्तान में कभी स्कूल को उड़ा दिया जाता है तो कभी कुछ कर दिया जाता है और जिनको भारत में डर लगता है वो लोग अफगानिस्तान जा सकते हैं। तो ऐसा कई तरह के उन्होंने तमाम बातें कह दी है, बड़ा बयान दे दिया उन्होंने। अब देखना दिलचस्प होगा कि बाकी नेताओं के इस पर क्या कुछ प्रतिक्रियाएं जो हैं वो सामने आती है। फिलहाल haribhushan thakur ने यह बड़ा बयान दिया है और कहा है कि जिनको भी डर लगता है वो अफगानिस्तान जा सकते हैं। बहरहाल आप हमारे साथ बने रहे। हमारे Bihar InShots के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पेज को लाइक कर ले, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।